Hello friends, welcome to our channel. आज के video में हम आपको सिखाएंगे Phonic Sound. अगर आपके बच्चे छोटी क्लासेस में हैं या फिर उनको इंग्लिश पढ़ने में प्रॉब्लम आ रही है, इंग्लिश की रीडिंग अच्छे से नहीं कर पाते हैं, तो आप उन्हें Phonic Sound जरूर सिखाएं। Phonic Sound क्या होते हैं? Phonic Sound से बच्चों को ये पता चलता है कि कौन से लेटर को हम कैसे प्रोनाउंशिएट करते हैं, और इससे उनका बेस भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है, मजबूत होता है उनका बेस। तो आप अपने बच्चों को Phonic Sound जरूर सिखाएं। ये कैसे सिखाने हैं चलिए हम बताते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर video अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Phonic Sound. Phonic Sound क्या होता है? ए से लेकर जेड तक जितने भी लेटर्स होते हैं, बी सी डी, इन सबको हम कैसे प्रोनाउंशिएट करते हैं ये आपको अपने बच्चे को सिखाना है। जैसे कि ए, ए को आई बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आई। आपको बच्चे को सिखाना है ए को आई, एप्पल। एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, जैसे कि ए को आई बोलते हैं तो आई को हम एप्पल होता है ना, ए फॉर एप्पल। ऐसे ही ए से और भी एग्जाम्पल होते हैं, जैसे कि A for axe, A for ant. इस तरह के प्रोनाउंसिएशन होते हैं ए का। बी को ब बोलते हैं। बी को आपको बच्चे को बताना है, बेटा कहीं पर बी आए तो आप उसकी स्पेलिंग्स ब से बनाओगे, ठीक है। बी ब, जैसे बी फॉर बैट, सी क, C for cat, D ड dog, E A, E for egg. जैसे एग आया है तो एग को हम ए बोल रहे हैं ना, ई को स्टार्टिंग में क्या बोल रहे हैं? ए। ऐसे ही और भी हैं, एफ फ फिश, जी ग गन, एच ह हेन, आई ई इंक, जे ज जग, जे फॉर जग, के क काइट, के को हम प्रोनाउंसिएट करते हैं क, एल ल लायन, एम म मंकी, एन न नेस्ट। इस तरह से आपको अपने बच्चे को इनके प्रोनाउंसिएशन बताने हैं। और भी हैं, जेड तक आपको अपने बच्चे को इन्हें लर्न कराना है। ओ आओ ऑरेंज। आपको बच्चे को बताने हैं सारे जो एग्जाम्पल मैंने लिखे हुए हैं, ये आपको बताना है कि देखो ऑरेंज जो है औ से स्टार्ट हो रहा है क्योंकि हम ओ को औ करके बोलते हैं। पी प पेन, क्यू क्व यानी कि क्वीन, are र, are for rat. Rat को हम र से प्रोनाउंसिएशन कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि आर जो रैट की जो स्पेलिंग है वो आर से स्टार्ट हो रही है और आर को हम र बोलते हैं। एस स T ट tree, U a umbrella, okay, V व van, W व watch, X क्स Xmas, Y य याक, जेड ज जेब्रा। इस तरह से आपको अपने बच्चे को सारे Phonic sound लर्न जरूर कराने हैं, ए से लेकर जेड तक। जब आपके बच्चे सारे Phonic sound लर्न कर लेंगे तब आप उन्हें एग्जाम्पल भी उन्हें रीड कराएं कि जैसे कि यू से अ से अम्ब्रेला होता है, तो क्यों अम्ब्रेला को हम यू क्यों बोलते, अ क्यों बोलते हैं, क्योंकि यू का साउंड आ होता है। ऐसे ही वैन को हम वी से क्यों बोलते हैं, क्योंकि वी का साउंड व होता है। ये आप बेसिक चीजें जो आपको बच्चे को सिखानी है। इसके बाद जब आपके बच्चे Phonic sound सीख जाएंगे, इसके बाद हम उन्हें और भी कुछ सिखाएंगे, जैसे कि मात्राएं हैं, अ से लेकर अह तक जितने भी स्वर होते हैं जिनको हम इंग्लिश में वॉवल बोलते हैं, उनको कैसे उनकी मात्राएं लर्न कराते हैं, और साइट वर्ड भी होते हैं काफी सारे। ये सारी चीजें आप बच्चे को यहाँ से सिखाना शुरू करें Phonic sound से, यहाँ से स्टार्ट। जब आप बच्चे को ये सब चीजें बताएंगे तो वो इंग्लिश का बेस समझेंगे और इंग्लिश को रीडिंग करने में उनको बहुत ज्यादा हेल्प होगी। क्योंकि अगर आप स्पेलिंग्स लर्न कराएंगे तो स्पेलिंग्स काफी सारी होती हैं जो बच्चे को लर्न नहीं कराई जा सकती। हम इतनी सारी स्पेलिंग्स होती हैं, तो अगर बच्चों का बेस स्ट्रॉन्ग करना है, आप चाहते हैं कि बच्चे हर लेटर को पढ़ें, तो आप उन्हें Phonic sound जरूर लर्न कराएं और उन्हें आगे का कैसे सिखाना है, उनको स्पेलिंग्स कैसे बनानी है, कैसे बनाना सिखाना है, वो मैं आपको अपने आगे की वीडियोस में बताऊंगी। तो उसके लिए प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट करके जरूर बताएं आपको आज का वीडियो कैसा मिला। Thank you.